Unit two. संप्रेषण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत दो व्यक्तियों के मध्य अनुभवों का आदान प्रदान किया जाता है। संप्रेषण संपन्न हो सकता है दो प्राणियों के मध्य। संप्रेषण का प्रक्रम में प्रथम चरण कूट संकेतन है। संकेतन। निम्न में से कौन सा लक्षण मुख्यतः पारंपरिक संप्रेषण के संदर्भ में लागू होता है? अपरिवर्तनीय। क्या दो तरफा संप्रेषण प्रभावपूर्ण होता है? सदैव। बुनियादी शिक्षण प्रतिमान के प्रवर्तक हैं रॉबर्ट ग्लेसर। रॉबर्ट ग्लेसर ने बुनियादी बुनियादी शिक्षण प्रतिमान का विकास कब किया? उन्नीस सौ बासठ में। प्रशिक्षण प्रतिमान का मौलिक तत्व है उद्देश्य तथा संरचना, सामाजिक प्रणाली, मूल्यांकन प्रणाली, उपयुक्त सभी। शिक्षण प्रतिमान का प्रकार है दार्शनिक शिक्षण प्रतिमान, आधुनिक शिक्षण प्रतिमान, मनोवैज्ञानिक शिक्षण प्रतिमान, उपयुक्त सभी। मनोवैज्ञानिक शिक्षण प्रतिमान नहीं है, सामाजिक अंतःक्रिया स्रोत पर आधारित प्रतिमान। कौन कौन होंगे? बुनियादी शिक्षण प्रतिमान भी होगा, अंतःक्रिया शिक्षण प्रतिमान भी होगा, कंप्यूटर आधारित शिक्षण प्रतिमान होगा, जो क्या है? मनोवैज्ञानिक शिक्षण प्रतिमान है। शिक्षण कक्षा में संप्रेषण किया जाता है, उपयुक्त दोनों, शाब्दिक और शाब्दिक दोनों। संप्रेषण का वह माध्यम कौन सा है जिसमें श्रव्य और दृश्य दोनों सम्मिलित होते हैं? टेलीकॉन्फ्रेंसिंग। संप्रेषण मनोविज्ञान मनोविज्ञान के प्रवर्तक हैं स्मिथ एवं स्मिथ गुलीबोर्ड, गुलिन बोर्ड दोनों। अशाब्दिक संप्रेषण कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के। जब संप्रेषण अधिक अधिगमकर्ता की अन्यो अन्यो अन्योन्य क्रिया को बढ़ाती है तब वह होता है मनोवैज्ञानिक। संदेशों को संप्रेषित करने के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला संप्रेषण उद्दीपक को किस नाम से जाना जाता है? कूट। संप्रेषण के रैखिक प्रतिमान में घटकों का अनुक्रम है संकेतक। कम कम्युनिस्ट शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन। कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? कम्युनिस्ट से। बुनियादी शिक्षण प्रतिमान के पक्ष होते हैं चार। दार्शनिक शिक्षण प्रतिमान का स्वरूप नहीं है, नहीं दिया है तो इसलिए नहीं बताऊंगा। किसके अनुसार? किसी रूपरेखा तथा अथवा उद्देश्य के अनुसंचार व्यवहार को ढालने की प्रक्रिया प्रतिमान कहलाती है। एच सी वेल्ड।
अभिक्रमित अनुदेशन के प्रतिमा प्रतिपादक माने जाते हैं वी एफ स्किनर। अभिक्रमित अधिगम किस अधिगम सिद्धांत के आधार पर विकसित हुई है? क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। रेखीय अभिक्रमित अधिगम के प्रतिपादक हैं बी एफ स्किनर। रेखीय अभिक्रम अभिक्रम में प्रयुक्त पुनर्बलन सिद्धांत थॉर्नडाइक के कौन से अधिगम नियम से मेल खाता है? प्रभाव का नियम। शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन के प्रवर्तक हैं नॉर्मन ए क्राउडर क्राउडर। शाखीय अभिक्रम अभिक्रम में गृह पृष्ठ का कार्य होता है शिक्षण उप, उपचार। शाखीय अनुदेशन में पृष्ठों का रूप होता है गृह पृष्ठ, त्रुटि पृष्ठ। क और ग दोनों, ये तो गलत है, क ख दोनों का। रेखीय कार्यक्रमित अनुदेशन में पद का भाग है उद्दीपन, पुनर्बलन, अनुक्रिया। रेखीय कार्यक्रम रे, रैखिक कार्यक्रमित अनुदेशन में पदों का प्रकार है प्रस्तावना पद, परीक्षण पद, अभ्यास पद, उपयुक्त सभी। शिक्षण नीतियों का चयन किया जाता है उद्देश्यों के आधार पर। किसके अनुसार नीतियाँ शिक्षण की व्यापक विधियाँ हैं? डेविस का। शिक्षण नीतियों को कितने वर्ग होते हैं? दो। शिक्षण विधियों का चयन किया जाता है पाठ्यवस्तु की प्रकृति पे। मस्तिष्क उद्वेलन विधि के प्रतिपादक हैं ओसबॉर्न। प्रोजेक्ट विधि का सिद्धांत उद्देश्यता, स्वोद्देश्यता, स्वतंत्रता, सामाजिक विकास, उपयुक्त सभी। शिक्षण व्यूह रचना तथा शिक्षण विधियों में अंतर होता है उद्देश्यों का। प्रोजेक्ट विधि के जन्मदाता किलपैट्रिक। फ्लैंडर्स की अंतःक्रिया वर्ग पद्धति में विद्यार्थी वार्ता के कितने वर्ग हैं? दो। फ्लैंडर की निरीक्षण प्रविधि को कहते हैं वर्ग प्रणाली। फ्लैंडर निरीक्षण प्रविधि का उपयोग किया जाता है शाब्दिक व्यवहार। व्यवस्थित व्यवस्थित निरीक्षण से तात्पर्य है वर्ग प्रणाली, संकेत प्रणाली, दोनों से, दोनों प्रणाली। पाठ योजना का पाठ योजना की आवश्यकता है प्रस्तुतिकरण का क्रम, शिक्षण क्रियाओं का स्वरूप, पाठ्यवस्तु के तत्व, उपयुक्त सभी। प्राचीन पाठ योजना दी है, प्राचीन पाठ योजना दी है हर्बर्ट ने दी है। मूल्यांकन पाठ योजना किसने दी है? ब्लूम ने। मूल्यांकन पाठ योजना के पद होते हैं तीन। पाठ योजना का मुख्य पक्ष है अदा प्रदा प्रक्रिया सभी। पाठ योजना की मुख्य क्रियाएँ हैं प्रस्तुतिकरण, शिक्षण उद्देश्य, मूल्यांकन। उपयुक्त सभी। पाठ्य योजना का मुख्य तत्व है पाठ्य वस्तु के तत्व, विधि एवं प्रविधि, सहायक सामग्री। उपयुक्त सभी। पाठ्य योजना के उद्देश्य केंद्रित होता है। परिषद पाठ्य योजना, ब्लूम पाठ्य योजना दोनों ही में। पाठ्य योजना में प्रस्तुतिकरण को महत्व देते हैं हर्बर्ट पाठ्य योजना। फ्लैंडर ने कक्षा में होने वाले छात्रों और शिक्षकों के व्यवहारों को कितने वर्गों में बांटा है? दस। फ्लैंडर की अंतःवर्ग पद्धति में शिक्षण वार्ता के सात वर्ग को कितने भागों में बांटा गया है? दो। फ्लैंडर की अंतःक्रिया में अप्रत्यक्ष वार्ता का अव्यय है। प्रश्न पूछना, भावनाएँ स्वीकृत करना, विचारों को स्वीकृत करना। फ्लैंडर की अंतःक्रिया वर्ग पद्धति कक्षा में होने वाले छात्रों एवं शिक्षकों के व्यवहारों के वर्ग संदर्भ में क्या सही है? शिक्षक वार्ता सेवन वर्ग, कक्षा में अव्यवस्था वन वर्ग, छात्र वार्ता टू वर्ग। उपयुक्त सभी। किसके अनुसार सूक्ष्म शिक्षण अध्यापन अभ्यास कक्षा आकार व कक्षा अवधि में न्यूनीकृत अनु, अनुमाप है? स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय। सूक्ष्म शिक्षण की अवस्था है ज्ञान प्राप्ति की अवस्था, कौशल हस्तांतरण अवस्था, कौशल प्राप्ति की अवस्था। उपयुक्त सभी। सूक्ष्म शिक्षण का सिद्धांत नहीं है। अभ्यास प्रक्रिया में नियंत्रण का अभाव ये नहीं है। बाकी क्या क्या होगा? एक समय में एक कौशल का प्रशिक्षण, प्रतिपुष्टि के विकास पर बल, वास्तविक शिक्षण एवं जटिलताओं जटिलताओं का हास्य। सूक्ष्म शिक्षण की विशेषता नहीं है। प्रतिपुष्टि ज्ञान अर्जन में सहायक होती है। सूक्ष्म शिक्षण का विकास सन उन्नीस में स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में किया गया था डी एलन के द्वारा। किसके अनुसार सूक्ष्म शिक्षण समस्त शिक्षण को लघु क्रियाओं में बांटता है? डी एलन। सूक्ष्म शिक्षण है वास्तविक शिक्षण। सूक्ष्म शिक्षण का अभिप्राय व्यवहार परिवर्तन करना है प्रशिक्षु शिक्षकों का। भारतीय शिक्षाविद जिसने सूक्ष्म शिक्षण का महत्वपूर्ण कार्य किया है, बी के पासी। सूक्ष्म शिक्षण में एक कक्षा में छात्र होते हैं पाँच से दस। टीम शिक्षण का सर्वप्रथम विकास किस सन में हुआ था? 1955 में। टीम शिक्षण का सर्वप्रथम विकास किस विश्वविद्यालय में हुआ था? ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय। टोली शिक्षण का प्रकार है एक ही विभाग के शिक्षकों की टोली। टोली शिक्षण प्रक्रिया का सोपान नहीं है। लिखित रूप से तैयार करना टोली शिक्षण का लाभ है। अनुदेशकों की अनुदेशकों की गुणवत्ता व एवं लचीलापन, समूहों का अधिक विशेषज्ञों से समान सामना, शिक्षक के व्यावसायिक स्तर का विकास एवं स्वतंत्र बहस के अवसर। उपयुक्त सभी।